समाजवादी पार्टी को आज एक और बड़ा झटका जो मिला वो अयोध्या क्षेत्र से मिला। अयोध्या की गोसाईगंज सीट से विधायक अभय सिंह की गिनती उत्तर प्रदेश के बड़े बाहुबलियों में होती है। उन्हें कभी मुख्तार अंसारी का राइट हैंड कहा जाता था। आजकल वो राजा भैया के करीबी कहे जाते हैं और राजा भैया कह रहे हैं कि लोग अपनी अंतरात्मा की आवाज से वोट डाल रहे हैं।
हमने अपने दल जनसत्ता दल के विषय में बताया था कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करेंगे।
क्या लगता है इतना बड़ा समर्थन मिल रहा है उसके पीछे वजह क्या है एनडीए को?
मैनेजमेंट अच्छा है, लोग अंतरात्मा की आवाज पर वोट दे रहे हैं, मतदान कर रहे हैं।
उधर अंबेडकर नगर इलाके में भी बीजेपी ने समाजवादी पार्टी को झटका दे दिया। कुछ दिन पहले बहुजन समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल होने वाले सांसद रितेश पांडे के पिता राकेश पांडे ने भी आज बीजेपी उम्मीदवार को वोट दिया है। इस ब्राह्मण समाज के कद्दावर नेता राकेश पांडे और उनके परिवार की गिनती दबंगों में होती है। उनके भाई पवन पांडे अंबेडकर नगर के बाहुबली नेता हैं। एक और समाजवादी पार्टी के विधायक जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की वो है विनोद चतुर्वेदी। विनोद चतुर्वेदी जालौन के कालपी सीट से विधायक है। ब्राह्मण समाज में उनकी बड़ी मजबूत पकड़ है। उन्हें गौरीगंज विधायक राकेश प्रताप सिंह का बहुत ही घनिष्ठ माना जाता है, करीबी माना जाता है। अगला नाम एक और विधायक जिन्होंने अखिलेश यादव की मर्जी के खिलाफ जाकर योगी के उम्मीदवार को वोट दिया है वो है कौशाम्बी के चायल से विधायक पूजा पाल। पूजा पाल बीएसपी विधायक राजू पाल की पत्नी हैं, जिनके अतीक अहमद ने साल 2005 में हत्या कर दी थी। पिछले साल जब उमेश पाल हत्याकांड के बाद अतीक का खात्मा हुआ तो पूजा पाल ने योगी की कार्यशैली की बहुत तारीफ की थी। आज जो तस्वीर सबसे पहले मैंने आपको दिखाई उसमें पूजा पाल भी नजर आ रही थी, जो मुस्कुराते हुए बीजेपी के नेताओं के बीच में विक्ट्री का साइन दिखा रही थी।
हमने योगी जी को धन्यवाद दिया है अपना मत दे करके अपनी तरफ, अपने समाज की तरफ से।
वैसे अटकलें थी कि आज पल्लवी पटेल भी अखिलेश यादव के खिलाफ जाकर क्रॉस वोटिंग करेंगी। पल्लवी पटेल जया बच्चन की उम्मीदवारी से नाराज भी थी। वोट डालने को लेकर अखिलेश यादव के साथ उनके फोन पर जोरदार बहस की भी खबर आई, लेकिन आखिरकार पल्लवी पटेल ने समाजवादी पार्टी के दलित उम्मीदवार रामलाल जी सुमन के पक्ष में वोट किया और इसके बाद उन्होंने क्या कहा वो आपको सुनाते हैं।
उत्तर प्रदेश में राज्यसभा चुनाव हो रहे हैं, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य। ये जिस तरह से चुनाव हो रहे हैं, समाजवादी पार्टी के विधायक संख्या बढ़ती जा रही है आपकी तरफ।
नहीं, यहाँ पे कोई भाजपा में ज्वाइनिंग का कार्यक्रम नहीं चल रहा है। Rajya Sabha का चुनाव चल रहा है। भाजपा के आठ प्रत्याशी हैं। आठों प्रत्याशियों के पक्ष में जितनी हमें जरूरत थी वोटों की, उससे ज़्यादा वोट पहले से हमारे पास थे। ये समाजवादी पार्टी की अंतरकलह है जो फूट करके सामने आ गई। भगदड़ मची हुई है सपा में। सपा समाप्तवादी पार्टी बनने की ओर अग्रसर हो गई है। उनके मुखिया श्री अखिलेश यादव जी हताशा में हैं और अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी चूँकि देश का, प्रदेश का माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी और आदरणीय मुख्यमंत्री योगी जी के नेतृत्व में विकास कर रही है और जो विकास के पक्षधर हैं, अगर किसी के मन में ये भाव आया है, उन्होंने भाजपा के प्रत्याशियों को वोट दिया होगा तो उनका स्वागत है।